अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी street style chowmein की रेसिपी, यानी कि एग noodles की रेसिपी। बहुत ही यम्मी रेसिपी है फ्रेंड्स। तो फिर चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में पानी बॉईल होने के लिए रखा था और जैसे ही पानी बॉईल हो गया मैंने इसमें ऐड किया है वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून मैंने इसमें तेल ऐड किया है। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी ये hakka noodles. एक noodles की पैकेट ली थी मैंने, वो मैंने इसमें ऐड की है। और अच्छे से हम इसे अभी मिक्स कर लेंगे और इसे बॉईल होने देंगे। जब तक noodles बॉईल हो रहे हैं, मैंने यहाँ पे एक बॉल लिया है, इसमें मैं ऐड करूँगी अंडे। एक एक करके दो अंडे मैं इसमें ऐड करूँगी। और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक ऐड किया है, अराउंड हाफ पिंच। नमक ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे और इसे रखेंगे अभी हम साइड में। और जब तक हम noodles भी चेक कर लेते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं noodles जो है हमारे अच्छे से बॉईल हो चुके हैं, यानी कि ये 75 परसेंट बॉईल होना चाहिए। तो ये अच्छे से हो चुके हैं, अभी हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। और दूसरी तरफ से मैंने एक कढ़ाई में अराउंड फोर टेबल स्पून तेल जो है वो गर्म होने के लिए रखा था। और जैसे ही तेल गर्म हो गया, मैंने इसमें ऐड किए हैं अंडे जो हमने फेंट के रखे थे साइड में। और अंडों का हम अच्छे से ऑमलेट बना लेंगे। और जब ये ऑमलेट बन जाए तो हम इसे इस तरह से स्क्रैम्बल कर लेंगे। जब ये स्क्रैम्बल हो जाए तो अभी हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसे हम साइड में रख देंगे। और सेम तेल में मैं ऐड करूँगी प्याज। इस तरह से मैंने जूलियंस में प्याज ऐड की है। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी बाकी की सारी सब्जियाँ, जैसे कि कैप्सिकम और कैरेट। इन सब सब्जियों को मैंने इस तरह से लंबी लंबी जूलियंस में कट की है। और इसे हम फ्राई करेंगे अराउंड वन से टू मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। फिर मैंने इसमें ऐड किया है अदरक और लहसुन का पेस्ट। आप चाहे तो चॉप करके भी ऐड कर सकते हो। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से और फ्राई करेंगे एक से दो मिनट के लिए। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे noodles जो हमने बॉईल किए थे। इस तरह से सेपरेट सेपरेट करके हाथों से आपको noodles इसमें ऐड करने हैं। और फिर noodles ऐड करने के बाद आपको इन्हें एक मिनट के लिए सब्जियों के साथ इस तरह से हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेना है, ताकि सब्जियां और noodles अच्छे से मिक्स हो जाए। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी one tablespoon soya sauce, two tablespoon मैं इसमें टोमेटो सॉस ऐड करूँगी और वन टेबलस्पून मैं इसमें रेड चिली सॉस ऐड करूँगी। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी टेस्ट मेकर जो मुझे noodles के पैकेट में मिला था। अगर आपको ये ना मिले तो आप इसकी जगह पे मैगी मैजिक का जो फाइव स्टार मसाला होता है आप वो ऐड कीजिए। वो ऐड करने से आपको और कुछ इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। फिर मैंने इसमें ऐड किए हैं अंडे जो मैंने स्क्रैम्बल किए थे।
इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें मैंने टेस्ट मेकर ऐड किया था तो इसकी वजह से इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं इसका कलर अच्छे से चेंज हो गया है, बहुत ही मज़ेदार कलर आया है इसे। और फिर मैं इसके ऊपर ऐड करूँगी स्प्रिंग ऑनियंस का ये वाइट कलर का जो प्याज होता है वो मैंने ऐड किया है। और फिर हरी प्याज की पत्तियाँ भी मैंने इसके ऊपर ऐड कर दी है। इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे और एक मिनट के लिए स्टर करेंगे। तो जितना आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करोगे उतना ही ये noodles बहुत अच्छे बनेंगे। तो फिर ये noodles बनकर बिल्कुल रेडी हो गए हैं। सर्व करने के लिए आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।